Assalamualaikum। आज कुक विद fataz में आप लोगों के साथ share करने वाली हूँ spongy vanilla cake की recipe. तो चलिए इसे शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको नई video की नोटिफिकेशन फ़ौरन मिले और आप इसे जल्द देख पाएँ। तो सबसे पहले हमें चाहिए होंगे अंडे। रूम टेम्परेचर पर दो अंडे मैंने लिए हुए हैं। यहाँ पर एक अंडा ऐड कर चुकी हूँ और एक यहाँ पर अंडा ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ दिखा दूँगी। देखिए, ये Handblender है जो कि इलेक्ट्रिक नहीं है, आप इसे हाथ की मदद से यूज़ कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चाहें तो अमेज़ोन से भी ख़रीद सकते हैं। तो चलिए इसे बीट करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं अंडों को अच्छी तरह से बीट कर लूँगी। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रहा है, ये बहुत अच्छे से काम कर लेता है। तो चलिए इसे इस तरह से मैंने अंडों को अच्छी तरह से बीट कर लिया है। देखिए, ये इस तरह से आपको वर्क करना होगा, इस तरह से काम करेगा। तो यहाँ पर मैंने वन एंड हाफ कप जितनी पाउडर शुगर ली हुई है। तो आप इसे थोड़ी थोड़ी कर कर इसके अंदर ऐड करते चले जाएंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर Handblender हटा दिया है और विस्क की मदद से मैं इसे हिला रही हूँ अच्छी तरह से। तो चलिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी-थोड़ी करके शक्कर को ऐड कर दिया है। शक्कर को आप ग्राइंडर में ग्राइंड करके पाउडर रेडी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने किया है। तो यहाँ पर मैंने सारी वन एंड हाफ कप जितनी शक्कर ऐड कर दी है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर मैदा ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर दो कप जितना मैदा छान कर यूज़ करें आप इसे। तो मैंने यहाँ पर पहले से ही छान कर रख लिया था। तो यहाँ पर मैं थोड़ा-थोड़ा मैदा भी इसमें ऐड करती जाऊंगी और इसे मिक्स करती जाऊंगी। जिस तरह हमने शक्कर का पाउडर ऐड किया था उस तरह से मैदे का पाउडर भी आप डालते जाएं और इसे मिक्स करते जाएं। तो यहाँ पर मैंने दो कप जितना मैदा ऐड करने के बाद वनीला एसेंस ऐड कर दिया है और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं किस तरह का बैटर रेडी हुआ है। तो चलिए यहाँ पर एक और चीज़ ऐड करते हैं। तो यहाँ पर हमें बेकिंग पाउडर ऐड करना है वन टीस्पून जितना। तो यहाँ पर बेकिंग पाउडर ऐड कर चुकी हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बैटर किस तरह से दिख रहा है। तो फ्लफ़ी हो रहा है, थोड़ा सा फूलेगा ये बेकिंग पाउडर डालने के बाद।
तो चलिए एक और इंग्रेडिएंट्स में ऐड कर लेते हैं। मिल्क ऐड करेंगे। दूध यहाँ पर एक चम्मच जितना ऐड कर रही हूँ। दूध डालने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा। देख सकते हैं आप बैटर किस तरह का है। मैं आपको यहाँ पर गिरा कर दिखा देती हूँ, इस तरह से गिरना चाहिए। तो चलिए, तो यहाँ पर आपको Cakemould ले लेना है और इसे ऑयल से ग्रीस कर देना है और बटर पेपर लगा देना है। जिस तरह से मैंने लगाया है video में दिख रहा है, आप भी उस तरह से लगा दीजिएगा और फिर सारा बैटर इसमें ऐड कर दीजिएगा और टैप टैप कर दें। तो इस तरह से मैंने टैप टैप कर दिया है और गैस ऑन कर दिया और pressure cooker चढ़ा दिया है। तो इसमें एक स्टैंड रख दीजिएगा या फिर आप बिस्किट का कोई ढक्कन भी रख सकते हैं। तो इसके ऊपर हम Cakemould रख देंगे और pressure cooker का ढक्कन लगा देते हैं। तो गैस की फ्लेम लो पर है इस वक्त। तो यहाँ पर मैं आपको और एक चीज़ दिखा दूँ, यहाँ पर आप सीटी को निकाल दीजिएगा। 40 टू 45 मिनट्स के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर रख के छोड़ देंगे। तो यहाँ पर 40 मिनट्स हुए थे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह का लग रहा है। तो pressure cooker का ढक्कन खोल दिया है मैंने और नाइफ़ इंसर्ट की है तो थोड़ा सा बैटर लग कर आ रहा है नाइफ़ को। तो चलिए और थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर मैं 5-8 मिनट के लिए कुछ रखूँगी। तो यहाँ पर तकरीबन 8 मिनट हो चुके हैं। तो मैं यहाँ पर pressure cooker का ढक्कन निकाल कर नाइफ़ अंदर डाल कर चेक कर रही हूँ। इंसर्ट की है मैंने तो क्लियर I है नाइफ़। तो यहाँ पर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर ठंडा होने के बाद मैं बटर पेपर निकाल रही हूँ। आप इसका रिज़ल्ट देख सकते हैं किस तरह से बनकर रेडी हुआ है। तो 45 मिनट्स काफ़ी होते हैं इसे बनने के लिए। तो 2 मिनट मैंने इसे थोड़ा सा ज़्यादा रखा था। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट बना है। तो इस तरह से प्रेस करके आपको दिखा रही हूँ कि ये किस तरह से सॉफ्ट बनकर रेडी हुआ है। देख सकते हैं आप प्रेस करके। उम्मीद करती हूँ कि आपको spongy vanilla cake की recipe बहुत pasand आई होगी। pasand आई है तो video को like ज़रूर करें, अपने दोस्तों में और अपनी फैमिली में से share ज़रूर करें और ट्राई ज़रूर करिएगा मेरी इस recipe को। तो चलिए चलती हूँ, फिर एक नई recipe लेकर आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।